Hi guys, welcome back to TriDev Investment Lab. तो गाइस आज मैं आपके साथ दो पेनी स्टॉक डिस्कस कर रहा हूँ, जिसमें कि यहाँ पे एक नई कंपनी लिस्ट हुई है और एक पुरानी कंपनी है। उन दोनों का मैं आपके साथ जो है एक कंपैरिजन कराने वाला हूँ और आपको कंफर्म कराने वाला हूँ कि कौन सी बाइंग करनी चाहिए। तो गाइस आप अपनी एनालिसिस करें, उसके बाद ही स्टॉक को बाई करें। मैं आपके साथ जो है इसका फंडामेंटल क्लियर करूँगा और थोड़ी डाउट्स भी आपको अगर कोई हो तो आप हमें कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मैं रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूँगा। तो चलिए जानते हैं कि ये कौन से स्टॉक्स हैं जो नई नई लिस्ट हुई है और सिनेरियो काफ़ी अच्छी बनती नजर आई। तो इसमें एक ये एक फाइनेंशियल कंपनी है जो कि एक गवर्नमेंट सेक्टर की कंपनी है। तो इसमें पोजीशन की बात करें गाइस तो इसमें बड़े पोटेंशियल की उम्मीद देखने को मिल रही है। तो आने वाले समय में ये एक बड़ी प्रॉफिट निकाल कर दे सकती है। तो चलिए जानते हैं ये कौन सा स्टॉक्स है और क्या इसके फंडामेंटल्स हैं और इसमें क्या प्रॉफिट बनाई जा सकती है। तो आइए जानते हैं बिना देर के हुए। तो गाइस जिस स्टॉक के बारे में मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ जो नई नई लिस्ट हुई है उस कंपनी का नाम है IREDA, यानी कि Indian renewable energy development agency limited. तो गाइस ये एक फाइनेंशियल कंपनी है जो नई कंपनियाँ जो अभी एनर्जी पे रिलेटेड काम कर रही है उन सबको जो है ये लोन देती है। तो गाइस इसमें आपको थोड़ी डेट पर फोकस करनी होगी, जो कि डेट आपको थोड़ी ज़्यादा देखने को इसमें मिल सकती है, क्योंकि ये एक फाइनेंशियल कंपनी है तो इस वजह से डेट यहाँ पे ज़्यादा देखने को मिलती है। तो आप इसे फिलहाल इग्नोर करें तो ज़्यादा बेटर होगा, क्योंकि जिस तरह की ये कंपनी है, जिसका जिस जितना इसका मार्केट कैप है उससे ज़्यादा आपको इसमें डेट थोड़ी देखने को मिल सकती है। तो आपको यहाँ पर थोड़ा इसे इग्नोर करना होगा। तो गाइस आप देख सकते हैं सेवनटीन थाउजेंड यानी कि सत्रह हज़ार करोड़ रुपए की इसकी मार्केट कैप है और ये जो है प्राइस अभी लास्ट ट्रेडिंग सेशन में ये sixty four point two five पे ट्रेड करता हुआ स्टॉक देखने को मिल रहा है। मैं आपको इसका वन डे कैंडल पर थोड़ा लेकर चलता हूँ, जो कि अभी जो ट्रेडिंग कर रहा है आप देख सकते हैं मार्केट लिस्ट हुई, यानी कि आज आज ओपनिंग हुई करीब सिक्सटी फाइव रुपीज़ समथिंग के आसपास और अभी ये सिक्सटी फोर रुपये समथिंग के आसपास ट्रेड ट्रेड कर रहा है। तो गाइस आज जो है ये अभी तक ये two point three nine percent का अभी तक ये जो है आज ट्रेडिंग सेशन में ये पॉजिटिव पे चल रहा है। चलिए देखते हैं अगर थोड़ा इसका जो है वन मंथ का क्या सिनेरियो रहा है। तो गाइस अगर इसका वन मंथ का भी अगर फोकस करें तो आप देख सकते हैं किस तरह ऊपर गया, थोड़ा डाउन आकर फिर से यहाँ से रिकवर करता नजर आ रहा है। तो चलिए जानते हैं इसका फंडामेंटल्स क्या है, ये कब इनकॉर्पोरेट हुई। तो गाइस जिस स्टॉक के बारे में मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ उसकी अगर इनकॉर्पोरेशन की बात करें तो ये जो है 1987 में ये जो है इनकॉर्पोरेट हुई ये कंपनी और आप देख सकते हैं ये एक गवर्नमेंट सेक्टर कंपनी है। यहाँ पे गाइस इंडियन रिन्यूएबल एनर्जी यानी कि IREDA is a mini Ratna government enterprises in the business of promoting, ये प्रमोटिंग के बिजनेस में है, डेवलपिंग के है और extending financial assistance for new renewable new and renewable energy projects and energy efficiency and conversation sorry conversion projects. तो गाइस आप देख सकते हैं ये इस तरह के प्रोजेक्ट्स पे काम करती है। इन सभी कंपनियों को, यानी जो इस प्रोजेक्ट पे काम कर रही है इन सभी कंपनियों को ये लोन देती है। तो एक ही गवर्नमेंट कंपनी है गाइस, तो इसमें एक बड़ी पोजीशन बाइंग के बाद बड़ी टारगेट्स बनाई जा सकती है।
चलिए आइए थोड़ा इसका फंडामेंटल जानते हैं और फिर जानेंगे कि वो दूसरी कंपनी कौन सी है जिससे इसकी कंपेयर हो रही है और वो भी काफ़ी इसी प्राइस के आसपास ट्रेड करती नज़र आ रही है। तो ये जो है स्टॉक का इस मार्केट इसकी बात करें तो ये बीएसई और एनएसई दोनों में ट्रेड करता है। सत्रह हज़ार करोड़ रुपए के आसपास इसकी मार्केट कैप है और आप देख सकते हैं करंट प्राइस और इसके फिफ्टी टू वीक हाई, यानी कि गाइस अभी अभी लिस्ट हुई तो क्या फिफ्टी टू वीक इसका हाई देख सकते हैं। तो ये नॉर्मली जो है इसी के आसपास अभी काफ़ी अच्छी प्राइस भी ट्रेड कर रहा है। इस स्टॉक की स्टॉक पी देखें तो ट्वेंटी रुपीज़ की नज़र आ रही है, जो कि अगर इंडस्ट्री पी से कंपेयर करें तो यहाँ पे ट्वेल्व पॉइंट थ्री का देखने को मिल रहा है, जो कि इसके आसपास यानी कि थोड़ा सा ऊपर। तो इसमें थोड़ी सी करंट प्राइस के अनुसार अगर देखें तो थोड़ी सी यहाँ पे ओवर जोन में देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे थोड़ा आप एनालाइज करें, चार्ट पे भी देखें क्या इसकी सिनेरियो बन रही है, उसके बाद स्टॉक को बाई करें। तो आपको यहाँ पे ज़्यादा टेंशन लेने की या फिर सोचने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये अपने इंडस्ट्री पी से ज़्यादा कुछ खास ऊपर नहीं है, इसलिए थोड़ा थोड़ा ही रिस्की है, कुछ ज़्यादा रिस्की नहीं बनता है। इस स्टॉक की डिविडेंड की बात करें तो अभी ये फिलहाल लिस्ट होने के बाद भी अगर देखें तो अभी ये कोई डिविडेंड प्रोवाइड नहीं करा रहा है, अभी ज़्यादा दिन नहीं गई, वन मंथ ही हुई है इस कंपनी को लिस्ट हुए। तो यहाँ पे आपको डिविडेंड कुछ खास देखने को नहीं मिल रहा है। तो ये कंपनी कोई डिविडेंड प्रोवाइड नहीं करा रही, कंपनी प्लस परसेंटेज भी आपको नहीं मिल रहे हैं। कंपनी आपको यहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ आप देख सकते हैं थर्टी सिक्स परसेंट की और सेल्स ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी नजर आ रही है ट्वेंटी वन परसेंट की। कंपनी प्रॉफिटेबल भी देखने को मिल रही है और कंपनी के पास कैश भी काफ़ी अच्छी अवेलेबल है, लगभग नाइन हंड्रेड फिफ्टी फाइव करोड़ की कैश है। दैट जैसा कि मैंने आपको बताया, आप इसे इग्नोर करें तो ज़्यादा बेटर होगा। कंपनी के प्रमोटर्स होल्डिंग आप देख सकते हैं सेवेंटी फाइव परसेंट की प्रमोटर्स होल्डिंग देखने को मिल रही है। तो इस और भी कोई डाटा यहाँ पे, यानी कि F I I D I के पास उतना खास यहाँ पे कोई डाटा देखने को नहीं मिल रहा है या फिर रिटेल इन्वेस्टर के पास। तो गाइस कुछ इसके जो और भी हैं स्टॉक्स होल्डिंग की अगर बात करें तो कुछ म्यूचुअल फंड के पास भी होल्डिंग अवेलेबल हैं। तो गाइस इसमें और भी आप कहीं से अगर आपको डाटा मिलता है तो आप वहाँ से खुद भी देख सकते हैं, एनालाइज कर सकते हैं। तो गाइस सेवेंटी फाइव परसेंट से ऊपर जो है प्रमोटर्स शेयर को होल्डिंग नहीं कर सकते, इसकी वजह से आप देख सकते हैं फुल प्रमोटर्स यहाँ पे सेवेंटी फाइव परसेंट से तक यहाँ पे अपनी पोजीशन बाइंग करके रखे हैं। तो गाइस जहाँ तक प्रमोटर्स कर सकते हैं वहाँ तक इन्होंने अपनी पूरी क्वांटिटी के साथ इस स्टॉक में अपनी पोजीशन बनाई रखी है। तो चलिए आइए जानते हैं वो दूसरा स्टॉक्स कौन सा है और इसमें क्या बाइंग किया जा सकता है। तो गाइस कौन सा स्टॉक्स बेटर होगा ये आपको कंफर्म करना है और अपनी एनालिसिस के साथ ही स्टॉक को बाई करनी है। तो गाइस सेकंड स्टॉक है I R F C, यानी कि Indian railway finance corporation limited. ये स्टॉक जो है seventy five rupees sorry seventy six point five zero rupees पे ट्रेड करता हुआ देखने को मिला और पिछले वन डे की यानी कि अभी जो ट्रेड देखने को मिल रही है करंट प्राइस पे वो आप देख सकते हैं one point five three percent से ये पॉजिटिव में चल रहा है। इसके बारे में तो गाइस आपको कुछ ज़्यादा पता ही होगा क्योंकि इसके बारे में मैंने पहले भी एक वीडियो डिस्कशन में आपके साथ दी है, लेकिन मैं ये कंपैरिजन वीडियो आपके लिए लेकर आया हूँ क्या इस स्टॉक में बाइंग की जा सकती है या फिर नहीं, या फिर ये कौन सा स्टॉक यानी कि जो अभी I R F C के कंपैरिजन में जो ये स्टॉक निकल कर आई है, नई नई लिस्ट हुई है, क्या इसमें बाइंग की जा सकती है। तो वो आपको डिसीजन लेना है, कंफर्म कराना है क्या स्टॉक कौन सा क्लियर हो सकता है। और दोनों ही गाइस एक गवर्नमेंट सेक्टर स्टॉक है और फाइनेंशियल स्टॉक है, तो बेटर किसमें बाइंग की जा सकती है और काफ़ी सस्ती प्राइस पे, यानी कि जो प्राइस पे भी ये स्टॉक I R F C trade कर रही है उससे करीब करीब दस रुपये के कम में आसपास में जो है आपको सेकेंड स्टॉक, जो फर्स्ट स्टॉक मैंने आपको बताया IREDA का, वो स्टॉक आपको मिल सकती है। तो गाइस चलिए देखते हैं इसकी जो है थोड़ी फंडामेंटल जानते हैं। तो गाइस इस स्टॉक की अगर बात करें मार्केट कैप की, तो आप देख सकते हैं करीब वन लाख करोड़ रुपीस की इस स्टॉक की मार्केट कैप है। ये B S E N S E दोनों में ट्रेड करता है। ये स्टॉक जो है इनकॉर्पोरेट 1986 में हुई थी और उसके बाद की अगर बात करें तो अभी देख सकते हैं काफ़ी अच्छी प्राइस पे ट्रेड कर रहा है, सेवेंटी सिक्स रुपये पे, fifty two week high ninety two point nine का रहा है, fifty two week low twenty five point four का रहा है। तो गाइस एक रेसिस्टेंस यहाँ पे क्रिएट हो रहा है, यानी कि टारगेट प्राइस के लेकर एक आप कुछ पॉइंट के लिए स्टॉक को कम क्वान्टिटी के साथ ही अभी चाहें तो एंट्री बाइंग कर सकते हैं, काफ़ी अच्छी टारगेट एक दिख रही है। स्टॉक पी की बात करें गाइस तो आप देख सकते हैं, वेट अ मिनट, हाँ तो आप देख सकते हैं स्टॉक पी जो कि सिक्सटीन पॉइंट फाइव का रहा है और इंडस्ट्री पी 12.3 का देखने को मिल रहा है। तो गाइस ये भी अगर देखें तो कुछ ज़्यादा रिस्की नहीं लग रहा आपको, इंडस्ट्री पी से थोड़ा ही ऊपर आपको इसकी स्टॉक पी देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे थोड़ी रिस्की हो सकती है स्टॉक आपके लिए, तो आपको यहाँ पे थोड़ा रिस्क लेना चाहते हैं तो स्टॉक दोनों ही आपके लिए बेटर निकल कर आती है लंबे समय के लिए, दोनों ही गवर्नमेंट सेक्टर स्टॉक से। आगे बढ़ेगा तो ये आर ओ सी देखें तो five point three two percent की और आर ओ ई देखें तो फोर्टीन पॉइंट सेवन परसेंट की, जो कि मिनिमम गाइस यहाँ पे फिफ्टीन परसेंट का होना चाहिए, जो कि एक, एक तो लगभग यानी कि आर ओ ई काफ़ी अच्छी नजर आ रही है, लेकिन आर ओ सी में थोड़ी आपको यहाँ पे रिस्की हो सकता है, तो आपको फोकस बना कर रखना चाहिए। इस स्टॉक की अगर बात करें इस फेस वैल्यू की तो टेन रुपीज़ की फेस वैल्यू भी है। डिविडेंड देखें तो one point nine five percent की डिविडेंड भी है। प्रमोटर्स देखें तो eighty six point four percent की और इसकी एफ आई एन देखें होल्डिंग तो one point one four percent की, डी आई होल्डिंग देखें तो one point six three percent की, पब्लिक होल्डिंग देखें तो टेन पॉइंट नाइन परसेंट की। डेप्ट तो गाइस आप यहाँ पे फिलहाल इसे इग्नोर करें तो ज़्यादा बेटर आपके लिए होगा, क्योंकि एक फाइनेंशियल कंपनी है तो इसमें आपको डेप्ट तो ज़्यादा ही देखने को मिल सकते हैं। तो गाइस आगे बढ़ते हुए कैश की बात करें तो ten thousand seven hundred ninety four crore की कैश अवेलेबल है कंपनी के पास। कंपनी ने पिछले ईयर लास्ट ईयर में जो है one thousand nine hundred sixty crore की जो है डेट सॉरी डिविडेंड भी इसने प्रोवाइड की। कंपनी प्लेस परसेंटेज देखने को नहीं मिल रहा है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। नेट प्रॉफिट आप देख सकते हैं कंपनी काफ़ी बड़ी प्रॉफिटेबल कंपनी के साथ जो है इसकी प्रॉफिट देखने को मिल रही है। प्रॉफिट ग्रोथ में जो है गाइस यहाँ पे थोड़ी निगेटिविटी देखने को मिल रही है, तो आपको यहाँ पे फोकस बनाकर रखना होगा। और सेल्स ग्रोथ की बात करें तो फिफ्टीन पॉइंट थ्री परसेंट की, तो कहीं ना कहीं गाइस मेरे अनुसार कहें तो ये स्टॉक भी आपके लिए एक बेटर हो सकती है, क्योंकि इसमें एक डिविडेंड के अनुसार भी इसमें एक बड़ी प्रॉफिट बनाई जा सकती है और इसमें स्प्लिट की गई चांसेस नज़र आ रही है अभी भी, जो कि पिछले स्टॉक्स में भी फेस वैल्यू करीब दस के आसपास थे, तो स्प्लिट की चांसेस अभी बन रही है। तो गाइस अगर प्राइस ज़्यादा हो भी जाता है तो काफ़ी अच्छे स्प्लिट्स के साथ भी उसमें एक अच्छी प्रॉफिट आपको बन सकती है। तो गाइस ये कहीं ना कहीं देखें तो फिलहाल आपको फोकस बना कर रखना चाहिए उस स्टॉक में भी, आने वाले समय में इसमें भी काफ़ी अच्छी, यानी कि उसमें भी काफ़ी अच्छी स्टॉक, IREDA में भी काफ़ी अच्छी आपको ये डिविडेंड दे सकता है वो स्टॉक।
फिलहाल यह कंपनी काफ़ी अच्छी डिविडेंड प्रोवाइड करा रही है, तो अगर आप चाहें तो फिलहाल मैं आपको रिकमेंड फिलहाल आपके लिए कर सकता हूँ थोड़े समय के लिए कि आई आप अगर स्टॉक को बाई करना चाह रहे हैं तो I R F C आपके लिए थोड़े समय के लिए स्टॉक बेटर हो सकता है, लेकिन आने वाले समय में उसमें भी काफ़ी अच्छी पोटेंशियल देखने को मिल सकती है। तो आपको फोकस दोनों में ही बना कर रखना चाहिए और आप अपनी एनालिसिस के साथ ही स्टॉक को बाई करें तो ज़्यादा बेटर होगा। बस मैं आपको ये नॉलेज पर्पस के लिए वीडियो लेकर आया था। So thank you so much guys. ये वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और नए वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। So thank you so much guys, आज के लिए मिलता है अगले वीडियो में। Thanks for watching.